ये करेला सिर्फ फल ही नहीं, इसकी पत्तियां, इसकी जो पुष्प हैं, फूल हैं, ये संपूर्ण करेला आपके लिए अत्यंत गुणकारी है। किसी को भयानक सर में दर्द हो, यह करेले के पत्तियों को पीस करके यदि आप माथे पर लगाते हैं तो इससे दूर होता है आपका सर का दर्द। सर दर्द के लिए यह बहुत ही अचूक और रामबाण औषधि है। और यह दूसरा काम करता है आपके मुंह के छाले के लिए। मुंह के छाले के लिए बहुत सारे हम उपाय करते हैं, कभी-कभी इतने भयानक और ख़तरनाक हो जाते हैं मुंह के छाले, कभी-कभी वह कैंसर में भी परिणत हो जाते हैं। आपको उन छालों से अब हताश, परेशान और घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मुंह के छाले के लिए यह एक बहुत ही रामबाण औषधि है। इसके रस निकालें, रस निकाल करके या तो आप उसके अंदर जो मुल्तानी मिट्टी होती है, थोड़ी सी मुल्तानी मिट्टी मिला करके इसको पेस्ट कर लें। मुल्तानी मिट्टी यदि उस समय प्राप्त न हो तब भी कोई बात नहीं, आप इसके रस को आप रुई की फुरेरी बना करके, फहा बना करके, रस में डुबो करके उस रुई से मुंह पे जहाँ जहाँ छाले हैं वहाँ वहाँ लगाइए। मुंह के छाले में लगा करके लार को आप बाहर निकालिए, आप देखेंगे इससे मुंह के छाले एकदम आपके दूर हो जाएंगे। यदि मान लीजिए आपके पास यह करेले की पत्तियां नहीं हैं तो ये करेले का जो छिलका है, ये जो बाहर का जो भाग है, उसका रस निकाल करके भी आप इस लाभ को पा सकते हैं। हालांकि यह इसके पत्तों से थोड़ा सा कम काम करता है।